कि तुतलापन दूर करने के कारगर नुस्खे क्या हैं। तो डॉक्टर साहब, तुतलापन दूर करने को लेकर क्या है आज के Sanjivani?
देखिए, जहाँ तक इसको समझना पड़ेगा कि कोई भी व्यक्ति जो तुतलाता है वो क्यों तुतलाता है, कई कारण होते हैं। या तो मस्तिष्क का जो हमारे स्पीच सेंटर्स हैं वो कमजोर हैं, अगर ऐसी बात है तो उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अभी नस्य की हमने जिक्र किया कि अश्वगंधा घी से उसको नस्य कराया जाए। अश्वगंधा बड़ी ताकत की चीज़ है, उसके मेडिकेटेड घी जो हम लोग बनाते हैं उससे उसको नस्य कराया जाए। या फिर जो है ब्राह्मी का सेवन वो किया कर सकते हैं। ब्राह्मी अगर खाएंगे तो मस्तिष्क को शक्ति मिलती है। आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम को ब्राह्मी का चूर्ण सेवन करें। सिर में मालिश करना, बादाम के तेल से मालिश करना, उससे भी काफी तरावट आती है, फायदा मिलता है। और अगर कई लोगों को तुतलाने की आदत इसलिए कि कहीं उनका जीभ का कहीं कोई हिस्सा खराब है, कई बार पैलेट जो है उसके साथ ही आपकी जीभ चिपकी होती है, वो जरा चेक करना पड़ता है। तो कई बार डॉक्टर लोग उसको थोड़ा छोटा सा सर्जरी करके उसको हटा देते हैं वहां से, जो कर वो चिपका हुआ जो, तो फिर उससे उनकी आवाज़ खुल जाती है। और कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो इसलिए तुतलाते हैं, हकलाते हैं कि बहुत तेज बोलते हैं, स्पीड बड़ी तेज है उनकी। वात वात प्रकृति वाले लोग खासतौर से मैंने देखा है। तो अगर ऐसी आपकी है तो उसमें देखना क्या है, उसके थोड़ा स्लोली बोलना चाहिए। जिस सेंटेंस को आप बहुत स्पीड से बोल रहे हैं उसको थोड़ा स्लोली आप बोलें, इससे आपको फर्क पड़ेगा। और थोड़ा प्राणायाम इत्यादि करने से भी आपको डेफिनेटली फर्क पड़ेगा।